Welcome students, कैसे हैं आप सभी लोग। आपका अपने चैनल क्विक स्मार्ट टिप्स में बहुत बहुत स्वागत है। और जैसा कि मैंने बोला था कि बीच-बीच में हम आ, Supertet के लिए प्रैक्टिस सेट भी करते रहेंगे ताकि आपको खुद पता चल जाए कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है। Supertet में आपका एक टॉपिक है महत्वपूर्ण खोजें, और वहाँ से पक्का आपका एक क्वेश्चन आता है, तो आज हम उसी को देखेंगे और आप खुद देखेंगे। बताइए मुझे कमेंट बॉक्स में आपने इन 25 क्वेश्चनों में से कितने आपको आते थे, और इससे एक आपको आइडिया भी होगा कि आपकी तैयारी कैसे चल रही है या फिर आप सही प्लेटफॉर्म पर अपनी तैयारी कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। पहला क्वेश्चन है, प्रिंसिपिया के प्रकाशन, एक बुक का प्रकाशन हुआ था जिसका नाम था प्रिंसिपिया। इसमें गति के तीनों नियम और गुरुत्वाकर्षण का कानून था, लॉ ऑफ मोशन थे और लॉ ऑफ ग्रेविटी था। तो ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, इसको किसने दिया? तो इसको हमारे आइजैक न्यूटन साहब ने दिया था। ये तो सभी को पता है ग्रेविटेशन वाला कि जो सेब होता है वो ऊपर नहीं जाता नीचे आता है, तो ये तो सिंपल सी बात थी। अब और क्वेश्चन एक्स्ट्रा यहाँ से बनेंगे, वो आपको याद रखना होना चाहिए। पहली बात तो आपको तीनों नियम, गति के तीनों नियम आपको पता होने चाहिए। हमने रीट में बहुत अच्छे से पढ़े हैं, बहुत ही डिटेल वहाँ पर मैंने एक्सप्लेन भी किया है आपको। पहला नियम क्या कहता है कि अगर कोई वस्तु रेस्ट में है तो वो हमेशा रेस्ट में ही रहेगी। जैसे टेबल रखी है तो वो हमेशा, अ, क्या होगा, रेस्ट में ही होगी जब तक आप उस पर कोई एक्सटर्नल बल, बाह्य बल नहीं लगाएँगे। सेम ऐसे ही कोई वस्तु अगर चल रही है तो वो हमेशा चलती रहेगी। आप कहेंगे मैम ऐसा तो नहीं होता, हम बॉल को फेंकते हैं वो थोड़ी दूर चलती है रुक जाती है। तो न्यूटन जी ने कहा कि नहीं, हमें जो फ्रिक्शन है, घर्षण है, उसको हटाना होगा और उस केस में अगर कोई वस्तु चल रही है तो वो हमेशा चलती रहेगी और वो कभी नहीं रुकेगी जब तक उस पर कोई एक्सटर्नल बल, बाह्य फोर्स जो है उस पर कार्य नहीं करेगी। अब आप कहेंगे मैम इसका एग्जाम्पल क्या होगा? इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है अर्थ। जो पृथ्वी है वो हमेशा चल रही है और वो कभी नहीं रुकेगी, तो वहाँ पर ये न्यूटन का नियम जो है बिल्कुल बिल्कुल फिट होता है। यहाँ पर घर्षण को नेगलेक्ट करना होगा, तभी जो है जो चीज़ है वो हमेशा, जो ऑब्जेक्ट है, वस्तु है, वो हमेशा चलता रहेगा। तो ये तो न्यूटन का पहला नियम है। दूसरा नियम force is equal to mass into acceleration, इसको क्लियर करता है। और तीसरा नियम तो आप सभी को पता ही होगा, ठीक है। तो चलिए दूसरा क्वेश्चन है जड़त्व का नियम, who gave the law of inertia. ये जो लॉ ऑफ इनर्शिया है ना, ये न्यूटन के पहले नियम में ही आता है, लेकिन इसको सर्वप्रथम दिया किसने था ये हमें बताना है। तो इसको सर्वप्रथम दिया था गैलीलियो गैलीली ने। इन्होंने ही जो इनर्शिया का लॉ है इसको दिया था। ये भी यही कहता है कि जो चीज़ रेस्ट में है वो रेस्ट में ही रहना चाहती है और जो चीज़ मोशन में, में है वो मोशन में ही रहना चाहती है। और इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है क्या, आप सपोज बस में बैठे हैं, ठीक है, ये मैं आपको इनर्शिया का एग्जाम्पल समझा रही हूँ और इससे आपको इनर्शिया जो है क्लियर हो जाएगा। आप एक बस में बैठे हैं, बस अभी चली नहीं है, रुकी हुई है, है ना। ये आपका ऊपर वाला हिस्सा है और ये आपका नीचे वाला हिस्सा है, ठीक है। तो जैसा क्या हुआ, बस चलना शुरू करती है तो आपका जो नीचे वाला हिस्सा है ये तो मोशन में आ जाता है, ठीक है, लेकिन जो ऊपर वाला हिस्सा है ना वो रेस्ट में ही रहना चाहता है, ठीक है। तो जो वस्तु रेस्ट में है वो रेस्ट में ही रहना चाह रही है, पूरी कोशिश करेगी कि वो रेस्ट में ही रहे जब तक कि उस पर कोई बाह्य बल उसको उसकी जो रेस्ट की पोजीशन है उससे हटाना दे। तो अब क्या हुआ, जब आपकी बस चली तो नीचे का आपका जो हिस्सा है पैर वाला वो तो उसके संपर्क में आया और वो चलना शुरू हो गया, लेकिन अभी आपका ऊपर वाला हिस्सा जो है वो रेस्ट में रहना चाहता है और इसलिए क्या होता है, ये वाला नीचे वाला हिस्सा आगे की तरफ जाता है और हमारा जो सिर है वो पीछे की तरफ चला जाता है। तो एग्जाम में क्वेश्चन बनता है कि जब बस रुकी हुई होती है तो हम पीछे की तरफ क्यों चले जाते हैं, जब वो स्टार्ट होती है तो वो इसलिए ही होता है क्योंकि वहाँ पर जड़त्व का नियम होता है, हमारी बॉडी रेस्ट में ही रहना चाह रही है और वो रेस्ट से हटना नहीं चाहती और उसको हटाने के लिए बाह्य बल चाहिए और जब वो बहुत ज़्यादा हो जाता है तब वो चलने लगती है। तो स्टार्टिंग में वो कम होता है, जिसकी वजह से जो हमारा ऊपर वाला हिस्सा है सिर का वो पीछे की तरफ को चला जाता है। ठीक है, next question, question number three, स्थिर विद्युत के आकर्षण बल का नियम, who gave the law of attraction of force of static electricity, ये किसने दिया है? तो यहाँ पर बहुत ही सिंपल है, जब चार्जेस की इलेक्ट-, स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस की बात यहाँ पर हो गई है तो ये जो दिया था ये आपका दिया था, अ, कुलम्स ने, कुलम्स ने ही इस नियम को दिया था। कुलम्स ने अपने नियम में बताया था जो फोर्स होती है वो दोनों चार्ज के गुणनफल और उनके जो रेडियस होती है उनके स्क्वायर के व्युत्क्रम के बराबर होती है, ये कुलम्स ने बताया था। और याद रखेंगे यहाँ से भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनते हैं। क्वेश्चन क्या दे दिया जाएगा, रेडियस को आधा कर दिया जाए तो बताइए बल पर क्या प्रभाव पड़ेगा, है ना। इस तरह से क्वेश्चन और भी एग्जाम में इससे रिलेटेड बनते हैं, तो ये आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए। Next question, question number four, विद्युत प्रतिरोध, प्रतिरोधता इलेक्ट्रिकल रेजिस्टिविटी का सिद्धांत उन्नीस सौ अठारह सौ सत्ताईस में किसने दिया था? तो ये जो इलेक्ट्रिकल रेजिस्टिविटी का सिद्धांत है ये सीधी सी बात है जॉर्ज साइमन ओम ने दिया था। इन्होंने ही बताया कि जो रेजिस्टिविटी होती है, जो रेजिस्टेंस होता है किसी भी ऑब्जेक्ट के अंदर, जब हम करंट को उसमें जब इलेक्ट्रॉन का फ्लो होता है तो होता क्या है, उसमें बीच में कुछ रोधक होते हैं जो उसको रोकने की कोशिश करते हैं, वही आपके रेजिस्टेंस होते हैं। और इन्होंने इलेक्ट्रिकल रेजिस्टिविटी में बताया कि किस तरह से ये जो हमारे इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहे हैं, क्योंकि इलेक्ट्रॉन का फ्लो ही क्या है, इलेक्ट्रिसिटी है, तो ये जो इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहे हैं वो किस तरह से मटेरियल पर डिपेंड करते हैं, उसकी लेंथ पर, उसकी चौड़ाई पर किस तरह से डिपेंड करते हैं। तो यही आपका विद्युत प्रतिरोधिता है कि किस तरह से वो सब्सटेंस पर डिपेंड करता है, और इस बात को जॉर्ज साइमन ओम ने ही बताया था। तो ऑप्शन बी यहाँ पर बिल्कुल सही है। Next question, question number four, ये तो बहुत सिंपल है, उत्प्लावन, और मैंने बहुत बार आपको पढ़ाया भी है। जो उत्प्लावन का सिद्धांत है वो किसने दिया था? जब भी पानी से रिलेटेड कोई सिद्धांत आ जाए तो उसमें आप आर्किमिडीज लगा सकते हैं। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा, आर्किमिडीज ही होगा। अब बुआंट फोर्स होती क्या है कि जब आप कोई वस्तु पानी में नीचे गिराते हैं तो क्या होता है, नीचे से भी ऊपर की तरफ एक फोर्स लगता है और वही फोर्स क्या होता है आपका बुआंट फोर्स होता है। और वो फोर्स उतना ही होता है जितना वस्तु द्वारा पानी हटाया जाता है। जितनी जगह से पानी वस्तु हटाएगी उतनी ही जगह से नीचे से बुआंट फोर्स जो है वो उस पर कार्य करेगा। ठीक है, Next question, question number six, सापेक्षता का सिद्धांत प्रिंसिपल ऑफ रिलेटिविटी किसने दिया, जिसके लिए इनको नोबेल पुरस्कार भी मिला, वो थे आपके एल्बर्ट आइंस्टीन। इन्होंने ही रिलेटिविटी का सिद्धांत दिया, E is equal to M C square. इन्होंने ही बताया कि कैसे जो मास है वो एनर्जी में कन्वर्ट हो जाता है और किस तरह से जो मा-, मास होता है, द्रव्यमान होता है, वो आपका ऊर्जा एनर्जी पर डिपेंड करता है। ई यहाँ पर एनर्जी है, ऊर्जा है, एम यहाँ पर मास है, द्रव्यमान है, और सी यहाँ पर, ये एग्जाम में पूछ लेते हैं इनकी क्या क्या है ये, तो सी यहाँ पर वेग है, चार आपकी वेलोसिटी है, ठीक है। तो ये किसका, अ, रिलेटिविटी का सिद्धांत किसका है, आपका एल्बर्ट आइंस्टीन का। Next question, question number seven, 1543 में पृथ्वी प्रतिदिन एक बार में अपनी धुरी पर घूमती है ना, रोटेट करती है अपने एक्सिस पर, और एक वर्ष में सूर्य की पूरा चक्कर लगाती है, है ना, अप्रोक्स हम इतना ही मानते हैं। तो इस बात को किसने कहा, who said this, ये हमें बताना है। तो आपको पता ही है पूरे सौरमंडल के बारे में किसने बताया था सर्वप्रथम, तो वो आपके निकोलस कोपरनिकस थे। तो ऑप्शन भी यहाँ पर बिल्कुल सही है। लेकिन अगर ये आ जाए जो हमारे ग्रह होते हैं वो सूर्य का चक्कर लगाते हैं इलेक्ट्रिकल ऑर्बिट में, वो वाली बात किसने कही है, तो वो केपलर का नियम है। केपलर ने अपने नियम बताए थे और उसमें ही उन्होंने बताया था। लेकिन अगर सौरमंडल पूछे तो आप लगाएँगे निकोलस कोपरनिकस, ठीक है। Next question, question number eight, गुरुत्व को अगर नग्न मान लिया जाए, if gravity, gravity is insignificant, उसको जीरो मान लिया जाए एक तरह से, तो सामान्य अवस्था में द्रव के प्रत्येक बिंदु पर दाब समान होगा। प्रेशर में ये हमने बहुत बार पढ़ा है, तो मैंने फिर से बोला कि फिर से पानी से रिलेटेड है, तो यहाँ पर जो आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, ये आपके पास्कल के नियम में हमने पढ़े हैं, तो ऑप्शन डी यहाँ पर बिल्कुल सही है कि द्रव में किस तरह से प्रेशर काम करता है कि अगर एक जैसे पानी में ये इस तरह से है, यहाँ पर पानी भरा है और मैं यहाँ पर बिंदु करूँ, सेम यहीं पर बिंदु करूँ, तो दोनों में जो प्रेशर होगा ना वो इक्वल होगा। ये यहीं पर यही बात कह रहा है जब स्थिर जल की बात हो रही है कि पूरा जल जो है वो इक्विलिब्रियम में है, समान अवस्था में है, तो उस केस में अगर आप किसी एग्जैक्ट पॉइंट पर हर जगह अगर आप छेद कर दें तो उन सभी जगहों पर जो प्रेशर होगा वो समान होगा। और ये नियम है किसका, ब्लेस पास्कल का। Next question, question number nine, प्रकाश विद्युत प्रभाव, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की खोज किसने की थी सबसे पहले? तो इसके बारे में सबसे पहले बताया है किसने, हेनरिच हर्ट्ज ने। इसको आप याद कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। तो प्रकाश विद्युत के बारे में सबसे पहले किसने बताया था, तो सबसे पहले इसके बारे में हेनरिच हर्ट्ज ने ही बताया था। Next question, question number ten, और ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जो क्वांटम की थ्योरी है इसकी खोज किसने की है, तो क्वांटम की थ्योरी किसने बताई है, I think ये काफ़ी बच्चों को पता भी होगा। मार्क्स जो प्लांक थे, प्लांक ने ही क्वांटम का सिद्धांत दिया। तो यहाँ पर जो आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है। Next question, question number eleven, twelve और थर्टीन, ये मुझे लगता है बहुत इजी क्वेश्चन है और सभी को इनके आंसर पता होंगे। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की है, जे जे थॉम्सन ने। आपको ये भी पता होगा एक परमाणु होता है, एट, आपका एटम होता है।
परमाणु में नाभिक होता है, नाभिक जो न्यूक्लियस होता है उसके बारे में किसने बताया था? रुदरफोर्ड ने बताया था, है ना। और रुदरफोर्ड ने ही बताया कि उसमें क्या होते हैं, उस एक नाभिक होता है। बस आपको तो इतना याद रखना है, रुदरफोर्ड ने क्या बताया, एक नाभिक होता है और नाभिक के अंदर जो न्यूक्लियस है उसके अंदर क्या होते हैं, आपके पॉजिटिव चार्ज होते हैं प्रोटॉन, और जिन पर कोई चार्ज नहीं होता वो होते हैं न्यूट्रॉन। तो कुल मिलाकर पूरे नाभिक का, पूरे न्यूट्रॉन न्यूक्लियस का चार्ज क्या हो जाता है, वो आपका पॉजिटिव ही हो जाता है। क्यों? क्योंकि इस पर तो कोई चार्ज नहीं होगा न्यूट्रॉन पर, और ये प्रोटॉन है इन पर जो चार्ज होता है वो प्लस होता है, है ना। और जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो इर्द गिर्द यहाँ पर चक्कर लगाते रहते हैं अपनी शैलों में। और next question, question number fourteen, radium जो हमारा एक तत्व है, एलिमेंट है, इसकी खोज किसने की? तो मैडम क्यूरी ने इसकी खोज की थी, ये काफ़ी बच्चों को पता होगा। Next question, question number fifteen, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये नहीं पता होगा काफ़ी बच्चों को। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, विद्युत चुंबकीय प्रेरण का सिद्धांत 1831 में, 1831 में किसने दिया? तो ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का सिद्धांत था ये आपका माइकल फैराडे ने दिया है और इसको आप अच्छे से याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें कि रेडियो एक्टिव या रेडियोधर्मिता की खोज किसने की थी? तो रेडियो एक्टिव या रेडियोधर्मिता के बारे में सबसे पहले किसने बताया है? तो बताया है हेनरी बेकरल ने। तो ऑप्शन ए यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। देखिए रेडियो एक्टिव या रेडियोधर्मिता क्या होती है, देखिए इन्होंने देखा कि कुछ एलिमेंट जिनमें प्रोटॉनों की संख्या 83 या उससे ज़्यादा है तो वो क्या होता है, अपने अंदर से अल्फा बीटा गामा रेज को निकालते हैं और ऐसे ही एलिमेंट रेडियो एक्टिव होते हैं। और ये पूरी प्रक्रिया जब ये क्या निकालते हैं, पहली बात तो ये अस्थायी होते हैं। कैसे होते हैं? अस्थायी होते हैं। और स्थायित्व, अपनी स्थायित्व को, स्टेबिलिटी को बनाने के लिए ये क्या करते हैं, अल्फा बीटा गामा रेज निकालते हैं और यही प्रोसेस आपका रेडियो एक्टिविटी प्रोसेस कहलाता है। और इसके बारे में सबसे पहले किसने बताया? आपका हेनरी बेकेरल ने बताया। तो ऑप्शन ए यहाँ पर सही है। Next question, question number seventeen, J B Dunlop ने किसका आविष्कार किया था? तो जे बी डनलप ने आपके रबर टायर है ना, जो आपके वायवीय है ना, यहाँ पर वायवीय और ऐड होता वैसे तो, वायवीय रबर टायर के बारे में किसने बताया था? जे बी डनलप ने ही बताया था। तो ऑप्शन बी यहाँ पर बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18, विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव की खोज किसने की थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हु डिस्कवर द, क्योंकि आपके सिलेबस में सारे टॉपिक हैं, चुंबक भी है, इलेक्ट्रिक करंट भी है, तो ये सारे क्वेश्चन उन्हीं में हैं, उन्हीं से रिलेट करते हुए हैं कि जो आपके सिलेबस में हैं और वहाँ से ही क्वेश्चन बन जाएंगे कि किसने क्या खोज की है। तो विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव, who invented the magnetic effect of electric current, और ये हमने काफ़ी बार पढ़ा भी है, तो इसकी खोज किसने की है? हंस क्रिश्चियन ऑस्ट्रेड ने जो है, ऑस्ट्रेड ने जो है इनकी खोज की है। तो ऑप्शन बी यहाँ पर बिल्कुल सही होने वाला है।
Next question, question number nineteen, Einstein का द्रव्यमान ऊर्जा समीकरण। देखिए मैंने इनको रब नहीं किया, आप एक साथ स्नैपशॉट खींच लीजिएगा। आइंस्टीन का द्रव्यमान ऊर्जा समीकरण, जो आइंस्टीन का मास एनर्जी इक्वेशन है वो क्या है, मैंने अभी आपको पीछे ही समझाया था, जिसे हम थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी भी बोलते हैं, तो वो है आपकी E is equal to M C square. तो ऑप्शन ए यहाँ पर बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, तंडित चालक लाइटनिंग कंडक्टर, जो आपका स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी पर निर्भर करता है कि चार्ज का फ्लो भले ही ना हो रहा हो लेकिन वो फिर भी चार्ज अप हो जाते हैं, एक पर पॉजिटिव आ जाएगा एक पर निगेटिव आ जाएगा। तो ये जो तंडित चालक है इसका आविष्कार किसने किया, तो यहाँ पर आंसर होगा आपका बेंजामिन फ्रैंकलिन। ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल सही रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है और इसमें हमारे भारत का नाम आता है तो ये वैसे भी इंपॉर्टेंट है। जो आपकी ब्लैक होल का सिद्धांत है इसका प्रतिपादन किसने किया था? The theory of black hole was propounded by whom? तो यहाँ पर सीधा सा आंसर होगा आपका एस चंद्रशेखर। और जिनको नहीं पता उनको ये बात पता होनी चाहिए कि ये जो हमारे इंडियन साइंटिस्ट थे एस चंद्रशेखर, इन्होंने ही ब्लैक होल के बारे में सबसे पहले बताया था। तो ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल सही है। Next question, question number twenty two, electron के तरंग प्रकृति की खोज सर्वप्रथम किसने की? किसने बताया जो इलेक्ट्रॉन का नेचर होता है वो वेव की तरह भी कार्य करता है, जब इलेक्ट्रॉन फ्लो करते हैं तो वो वेव की तरह भी बिहेव करते हैं, इस बारे में किसने सबसे पहले बताया? तो ये हैं आपके डी ब्रॉगली, इन्होंने ही इसको बताया था। तो यहाँ पर आंसर है आपका ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। Next question, question number twenty three, thermos किस नियम पर कार्य करता है? ये ऊर्जा संरक्षण के नियम पर कार्य करता है और इस बारे में किसने बताया है? ये किरचॉफ ने बताया है। तो ऑप्शन नंबर ए किरचॉफ का नियम ही यहाँ पर होगा जो ऊर्जा संरक्षण की बात करता है और जिस पर आपका थर्मस कार्य करता है। तो ऑप्शन ए यहाँ पर सही है। Next question, question number twenty four, वैज्ञानिक एनरिको फर्मी ने भौतिकी के क्षेत्र में कौन सा उत्कृष्ट योगदान दिया है, ये हमें बताना है। Which outstanding contribution was made by scientist Enrico Fermi in the field of physics. इनका बहुत बड़ा रोल था रेडियो एक्टिविटी में। इन्होंने क्या करा था, न्यूट्रॉन की बम्बार्डिंग कराकर इन्होंने भी जो एलिमेंट्स हैं, रेडियोधर्मी तत्व हैं, उनकी पहचान की थी। तो ऑप्शन ए यहाँ पर बिल्कुल सही होगा, कृत्रिम रेडियोधर्मी तत्वों की पहचान करके, तत्वों को इंग्लिश में हम बोलते हैं element. Next question, question number twenty five, निम्न में से भौतिकी में कौन सा उल्लेख योगदान वैज्ञानिक न्यूटन द्वारा किया गया है? तो न्यूटन ने और किन किन चीज़ों में योगदान दिया है वो भी मैंने यहाँ पर बता दिया है। लॉ ऑफ मोशन तो हमने देख लिया, ग्रेविटेशन का नियम भी देख लिया, साथ में जो कैलकुलेटर है इसकी खोज भी किसने की थी, न्यूटन ने ही की थी। तो यहाँ पर जो आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर फोर, उपरोक्त सभी। ठीक है, तो इस तरह से ये पच्चीस क्वेश्चन थे आपके, मुझे लगता है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट भी हैं। सी बी रमन ने आपका रमन इफेक्ट दिया था, ठीक है, रुदरफोर्ड ने आपका न्यूट्रॉन, सॉरी न्यूट्रॉन याद में आ रहा है, न्यूक्लियस है ना, जो एटम के अंदर न्यूक्लियस होता है, नाभिक होता है, उसके बारे में रुदरफोर्ड ने बताया था। बोर्स ने बताया था कि जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो अपनी शैलों में चक्कर लगाते हैं। थॉमसन का जो मॉडल है उसे ही हम तरबूज वाला मॉडल भी कहते हैं, ये सब भी हमने पढ़ा है, ठीक है। और उसके अलावा अगर मुझे कुछ और बताना है, यहाँ पर देखिए ये तो सब चलिए, force is equal to M A, ये आपका फोर्स का फॉर्मूला होता है, और फोर्स का न्यूटन भी यहाँ जो मात्रक है वो भी यहाँ से निकल जाएगा। मास हो जाएगा आपका केजी और आपका एसिलरेशन होगा मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो एक फॉर्मूला हो गया बल का, फोर्स का क्या हो गया केजी पर मीटर पर सेकंड स्क्वायर। दूसरा क्या हो जाएगा इसका मात्रक न्यूटन हो जाएगा, और इसका एक मात्रक होता है डाइन। और याद रखेंगे एक न्यूटन, एक न्यूटन किसके बराबर होता है, ten to the power five dyne के बराबर होता है। ये बात भी आपको याद रखनी है, ठीक है। उसके अलावा कुछ और एक्स्ट्रा चीज़ हैं जो मैं आपको बता सकती हूँ तो मैं वो बता दूँगी। आ, बाकी फराडे का हो गया, ये तो सब अच्छे से बता दिया। तो देखिए मैंने काफ़ी चीज़ें आपको यहाँ पर अच्छे से एक्सप्लेन कर दी हैं और मुझे लगता है ये चीज़ें आपको अच्छे से क्लियर भी हो गई होंगी। वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ उसको लाइक करें। देखिए जो मेंडलीव हैं उन्होंने आपकी जो पीरियोडिक टेबल है उसके बारे में बताया था, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है, आ, ये जो अल्फ्रेड नोबेल हैं इन्होंने किसके लिए बताया था, डायनामाइट के बारे में बताया था, है ना। तो ये जो डायनामाइट बॉम्ब है उसके बारे में अल्फ्रेड नोबेल ने बताया था। तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो मैंने और एक्स्ट्रा में भी बता दिए हैं। और वीडियो अब मुझे लगता है आपको अच्छी लगी ही होगी तो उसको लाइक करें, शेयर करें और इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहें। Thank you very much.